तो गाईस, सिंस कुछ इस तरह का है कि आज है एद का दिन, ठीक है, तो अभी मुझे नमाज प्रपढ़ने जाना है, नमाज होगी, सब 8 बजे नमाज होगी, तो जाना है, इंशाल लग जाएंके, ठीक है, तो अभी मेरे बाद बिल्कुल भी टाइम ही है, तो अभी देर भी ह ए तो बस फटाफट से ताया हो जाता हूं, फिर जलते हैं नमाज पे ठीक है, तो गाईस, मैं तयार होकर आ चुका हूं, तो अब छलते हैं नमाज पढने, नमाज पढ़कर फिर मैं आप सब चुन्त करता हूं, ठीक है? तो गारी दिखाने से पहले, थोड़ा कुछ खा लेते हैं भूख भी लग रही है ठीक है तो कुछ मेठा बनाया है गड़वालों ने तो खाते हैं ठीक है तो गाइस यह सवैयां बनी है तो बस अब इसे जल्दी से खाते हैं और यह खाकर फिर मैं आपको अपनी गाड़ी दिखाने लेकर चलता हूं ठीक है तो गाइस चलिए अब अब मैं आपको अपनी गाड़ी दिखाता हूं ठीक है फिर थोड़ा चलते हैं जाएब पर ठीक है करता है कर बेंर कर दोने चारिक का teफ का इसके बा 사진 देड़ास कर दोकाे कि दिशनी adva अब मैं लेडि़ा बसम लेड कर दो अब मैं पर का दो किए दोगे हैं बाइस यह है मेरी न्यू कार और इस कार काना में कोरोला हाइबर्ड जो के बिलकुल अभी अभी आई है गाड़ी तो आप लोग कोमें बताएगा कि आप लोग को कैसी लगी और इस कड़ी कार माशाला बहुत ही अच्छा है तो गाइस यह है मेरी न्यू कार माशाला से तो गाइस आप लोग को बस एक ही आसान सा काम करना है आप लोग को माशाला बोल देना है ठीक है माशाला लाजमी बोल दीज स्ट्राप से प्लीज ठीक है तो दोस्तों अब चलते हैं ड्राइब पर ठीक है कि अब अब इस आब आए तो गाइल अब ही मैं यह माठ आया वाओं तो जलते हैं माठ कोचीजे लेते हैं चीजे लेकर बढ़ चलते हैं गार ठीक है तो गैसी है माठ यह हमारे गाओं के करीब ही है तो इसलिए हम यहां पर आए आए हैं जिप सब्राइब लेते हैं जिप सुगई कोल्टींग हो गए यह दो तिन चीजें यह लेते हैं ठीक है पिर वापस देलते हैं गर तो काई अभी मैं माठ के अंदर आया वहाँ तो यह मैं चीजे मेने ले लिए हैं तो अब बस चलते हैं और और असल में मारा प्रोग्रम आज मेप्रखास जाने का भी था लेकिन वो तो अभी किन से दो गया है क्यूंकि हम कल गये ते कल चांद रात पर हम गये थे हम चार कजन थे और एक मेरा दोस्ता स्पेशला दोस्ता ठीक है तो क का भी बना नहीं है हो सगे रात को हो सगे शान बन जाए रात को अगर रात को बना तो इंशाला चलेंगे वहां पी ठीक है रात को चलेंगे पर अगर बना तो तो गाइज में माट गया था ठीक है वहां से यह चीजे लिए है चिप्स और कॉल्जिंग सही है यह ले ले ये चिप्स वगेरा कॉल्डिंग प्यूंगा ठीक है तो गाइस ये गरम अगरम बिर्यानी बनी है तो आप इसे फटा फटा जली से खाते हैं भूपी बहुत जोर के लग रही है कसम से तो बिर्यानी खाकर फिर मैं आप सबसे पंद्रा मिंट के बाद मिलता हूं 15 मिनित लेटर तो आप ये अव्यानी खाल गिया तो दोस्तों ये था मेरा चोटा सा व्लोग इद बनाया तो मैं अमीद करता हूं के आप तब को मेरा बलोग पसंदाया होगा तो इंचला पर मिलते है ने फ्लोग में तबते के लाला आपस और गुटभाई कर दो